नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। पिछली कुछ क्लासेस से मैं आपको बता रहा हूं कि कुंडली देखते वक्त क्या-क्या पॉइंट्स देखें, उसके बारे में बताया था। लास्ट क्लास में भी मैंने आपको बताया था कि आयु के बारे में एक बार नजर डाल लें कि आयु दीर्घायु है इंसान, या पूर्ण आयु है, या मध्यम आयु है, या अल्प आयु, उसके भी कुछ पॉइंट्स बताए थे। उससे पहली वीडियो में भी कुछ पॉइंट्स बताए थे, अगर आपने ना देखे हो तो वो वीडियो जरूर देखें। आज हम लोग शुरू करेंगे कि कुंडली में राहु-केतु को जब आप देखें तो किस तरीके से उसका रिजल्ट मालूम करें। राहु-केतु के बारे में बहुत संशय रहता है कि राहु-केतु क्या रिजल्ट देते हैं, राहु-केतु की दशा हो तो कैसे रिजल्ट मिलेंगे, या राहु-केतु के कारकत्व क्या हैं, इसके बारे में बहुत संशय लोगों के मन में रहता है। तो आज हम वो क्लियर करने की कोशिश करें। राहु-केतु ग्रहण के कारक होते हैं, ये हम जानते हैं, क्योंकि चंद्रमा का पथ है और पृथ्वी का पथ जो सूर्य के और चारों चक्कर काटती है और चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर काटता है, तो जहां पथ पे दोनों के पॉइंट्स इंटरसेप्ट होते हैं वो पॉइंट्स राहु और केतु कहलाते हैं, नॉर्थ नोड और साउथ नोड कहलाते हैं। तो ये इमेजिनरी पॉइंट है, बेसिकली एक मैथमेटिकल पॉइंट है राहु-केतु, और नासा भी इनको एक इमेजिनरी पॉइंट मानता है। तो राहु-केतु ग्रहण के कारक होते हैं और एक इमेजिनरी पॉइंट्स हैं, मैथमेटिकल पॉइंट्स हैं, ये हमको ध्यान रखना बहुत जरूरी। इसके अलावा राहु-केतु के बारे में एक चीज और भी है, इनका कोई भौतिक अस्तित्व नहीं होता। ऐसा नहीं कि जैसे शुक्र है, शुक्र को आप देख सकते हैं, गुरु गुरु ग्रह है आप उसको देख सकते हैं, सैटर्न है आप उसको देख सकते हैं, तो राहु-केतु को आप देखना चाहें ऐसा नहीं, क्योंकि इनका कोई भी अस्तित्व, फिजिकल बॉडी इनकी नहीं हो, इमेजिनरी पॉइंट है। शास्त्रों में बड़ा अच्छा वर्णन किया है इनका कि शनिवत राहु कुजवत केतु, कि राहु जो है वो शनि की तरह व्यवहार करता है और केतु जो है कुजवत, कुज मीन्स मंगल, मंगल की तरह व्यवहार करता है। तो राहु शनि की तरह व्यवहार करता है और केतु मंगल की तरह व्यवहार करता है। साथ में यह भी कहा गया है कि राहु अलगाववादी है और केतु मरणात्मक। अलगाववादी मतलब क्या हुआ? अलगाववादी मतलब ये हुआ कि राहु की दृष्टि किसी भाव पे पड़े या राहु जिस भाव में बैठे उस भाव की चीजों से उससे पैशन तो क्रिएट करता है, लेकिन उस चीज से अलगाव भी क्रिएट करता है। अगर राहु और शनि, शनि भी अलगावकारी ग्रह है, दोनों सप्तम भाव में बैठ जाएं तो बहुत उन चांसेस होते हैं कि पति पत्नी दोनों में अलगाव स्थिति पैदा। लेकिन केतु बैठ जाए, मंगल बैठ जाए, ऐसे ग्रह बैठ जाए तो बहुत चांसेस हैं कि दोनों में फिजिकल हाथापाई भी होती, ये देखने वाली बात है। तो केतु का जो प्रभाव है वो थोड़ा लड़ाई झगड़े का प्रभाव है, क्योंकि मंगल भी लड़ाई झगड़े वाला है, फोर्स का कारक है, और राहु का प्रभाव अलगाववादी प्रभाव, क्योंकि शनि का, शनि की तरह बोलते हैं राहु को, और शनि अलगाववाद करने वाला होता है। तो राहु अलगाववादी हुआ, केतु मरणात्मक हुआ, ये हमें ध्यान रखना वाली बात। राहु अनुशासित नहीं होता, केतु होता है। दोनों ही प्लानिंग बना, राहु और केतु दोनों प्लानिंग बना। राहु जब प्लानिंग बनाता है तो वो अच्छे बुरे का ख्याल नहीं रखता, और केतु जब प्लानिंग बनाता है तो वो अच्छे बुरे का ख्याल रखता है। ये उसमें खास बात होती है केतु के अंदर। लेकिन राहु-केतु में, राहु के अंदर ये बात नहीं है। राहु-केतु की दशा में इंसान सदैव भ्रम में रहता है। जब भी राहु-केतु की दशा होगी तो इंसान हमेशा भ्रम में रहेगा, भ्रम की स्थिति उसके साथ बनी रहती है कि क्या करें क्या ना करें, क्योंकि योजनाएं बना रहा है वो, खाली ऐसा कर लेते हैं वैसा कर लेते हैं। और योजनाओं में भी मैंने फर्क बताया कि राहु की योजना बनाना जो होता है उसमें अच्छा बुरा का ख्याल वो होता नहीं है, और केतु, केतु की जो योजना बनती है उसके अंदर अच्छे बुरे का ख्याल वो रखता है। स्वतंत्र रूप से राहु का व्यवहार शनि की तरह और केतु का व्यवहार मंगल की तरह होता है। अगर ये कुंडली में अकेले हों और किसी अन्य ग्रह का प्रभाव ना हो और किसी अन्य ग्रह से ग्रस्त ना हो, किसी अन्य ग्रह से युत ना हो, तो दशा के अंत में अशुभ परिणाम दे। ये खास बात होती है, दशा के शुरू में नहीं, दशा के अंत में अशुभ परिणाम। तो ये ध्यान रखने वाली बात। राहु केतु केंद्र त्रिकोण एवं तीसरे, छठे एवं ग्यारहवें भाव में अच्छे कहलाते, इनकी पोजीशन अच्छी कहलाती। आठवें और बारहवें भाव में राहु केतु बैठे हों तो हमेशा मानना चाहिए कि ये नुकसान देने वाले हैं, ये प्रॉब्लम देने। तीसरे, छठे, ग्यारहवें भाव में राहु केतु बैठे हैं या केंद्र त्रिकोण में राहु केतु बैठे हैं तो वो हमेशा अच्छा माना जाता है, उनके लिए वो अच्छी पोजीशन मानी जाती है और वहां पे वो अपनी दशा अंतर्दशा में बुरा परिणाम नहीं देते। राहु केतु सेवक की तरह हो, जिस भाव में बैठते हैं वहां को पूरा सेवा करने की कोशिश करते हैं, और जिस भाव में वो बैठे हों, मान लिया वो शनि की भाव में बैठे हैं, दस नंबर राशि है, तो वो उस भाव का फल तो देंगे ही देंगे, साथ में जहां शनि की दूसरी राशि है उस भाव का फल भी वो प्रदान करेंगे। लेकिन जिस भाव में बैठे हैं और जिस राशि में बैठे हैं उस राशि का फल तो प्रबलता से देंगे, लेकिन दूसरी राशि का फल भी वो देंगे उस ग्रह की दूसरी राशि। जिन जिन ग्रहों की राशि दो, सूर्य चंद्र को छोड़ के बाकी सारी ग्रहों की राशि दो होती है, तो ये ध्यान रखना अति आवश्यक। राहु केतु छाया ग्रह हैं, जिस घर में बैठते हैं छाया या जिसे कहते हैं गैस होती है, वो उसका वॉल्यूम जो भी हो वो उसका शेप धारण कर लेती है। ऐसी ये छाया ग्रह हैं, तो जिस घर में बैठते हैं उस घर पे अधिकार पूर्ण रूप से कर ले। राहु केतु जिस ग्रह के साथ बैठे या जिससे ग्रस्त हो उसके अनुरूप भी व्यवहार करते। ग्रह के साथ बैठने से भी व्यवहार उनका चेंज होता है। मान लिया राहु केतु शनि के साथ बैठे या राहु केतु मंगल के साथ बैठे हैं या राहु केतु बुध के साथ बैठे हैं, तो उनके कारकत्वों का रिजल्ट भी अपनी दशा में ये देंगे। यानी जब भी राहु केतु की दशा आएगी तो बुध के कारकत्व भी आपको मिलेंगे। मतलब आप बुध का कारकत्व है पढ़ाई करना, तो आप पढ़ाई कर सकते हैं, ज्योतिष सीख सकते हैं। बुध का जो कारक है, जो भी कारक बुध के हैं वो वाले कारक भी आपको मिलेंगे राहु केतु की दशा। आप सोचेंगे ये कैसे मिल रहे हैं राहु केतु की दशा में, ये पढ़ाई का आदमी कैसे करना चाह रहा है या आदमी ज्योतिष बनना कैसे चाह रहा है, क्योंकि वो राहु केतु बुध के साथ है, तो वो बुध के कारकत्वों को भी अपनी दशा में देता है। राहु केतु के साथ एक बड़ी वो है, केंद्र में हो और त्रिकोण के स्वामी के साथ हो। राहु केतु पहले, चौथे, सातवें या दसवें भाव में हो और त्रिकोण के स्वामी के साथ हो, पांचवें या नवे भाव के स्वामी के साथ हो, तो राजयोग बनता है। इसी प्रकार राहु केतु त्रिकोण में हो, पांचवें या नवे भाव में हो और केंद्र के स्वामी के साथ हो, पहले, चौथे, सातवें या दसवें भाव के स्वामी के साथ हो, तो भी राजयोग बनता है। इस राजयोग को बहुत लोगों ने अलग अलग नाम दे दिए। राहु और गुरु बैठे हों तो उसे चंडाल दोष बोल, सूर्य राहु साथ हो तो ग्रहण दोष बोल देते, मंगल राहु साथ हो तो अंगारक दोष बोल देते हैं। ऐसा हमें नहीं मानना, हमको ये जरूर देखना चाहिए कि क्या राहु त्रिकोण में बैठा हुआ है और मंगल केंद्र का स्वामी है, या राहु केंद्र में बैठा हुआ है और मंगल त्रिकोण का स्वामी। तो राहु और मंगल अगर ऐसे हो गए, मंगल त्रिकोण का स्वामी हुआ, राहु केंद्र में बैठा हुआ है, तो ये अंगारक दोष नहीं, ये तो राजयोग बन जाए। ये ध्यान रखने वाली बात बहुत जरूरी है राहु केतु केस में कि हम छूटते ही राहु केतु के साथ मंगल बैठा हो या सूर्य बैठा हो या गुरु बैठा हो तो हम उसको चंडाल दोष, ग्रहण दोष या अंगारक दोष नहीं कहेंगे। उसको देख लीजिए कि कैसे वो हमारा कर रहा है। अब जैसे कर्क और सिंह लगनी कुंडली है, कर्क लगनी कुंडली है, राहु केंद्र में हो और मंगल के साथ में हो, तो मंगल तो उसमें त्रिकोण का स्वामी होता है, पुण्यकारी ग्रह होता है, तो ये राजयोग बन जाता है। यहाँ पे राहु मंगल राजयोग बनाएंगे। राहु जिस भाव में रहता है उस भाव के प्रति इंसान के अंदर पैशन आ जाता है, मतलब वो उस भाव की चीजों को पाना चाहता है, दल बदलू होता है। केतु राहु की दशा में इंसान दल चेंज कर लेता है, नेता की पॉलिटिक्स चलती है, देखा ना कि आपने दल बहुत चेंज कर लेते हैं, तो राहु की दशा में इंसान दल चेंज कर लेता है। लेकिन केतु वाला जो इंसान है, केतु की दशा हो तो वो दल नहीं छोड़ने, वो ध्वज के, ध्वज का प्रतीक है, जहां डंडा लगा हुआ है वहीं लगा हुआ है, जहां झंडा गड़ा हुआ है वहीं गड़ा हुआ। तो ये राहु केतु में बहुत अगर बात होती है, राहु अगर दूसरे भाव में बैठा हो तो अपनी दशा में मरण भी दे देता है। दूसरा भाव मारक भाव होता है और सातवां भाव भी मारक भाव होता है, तो वो मरण भी दे सकता है, ये हमको ध्यान रखना। मैंने बताया कि राहु केतु अपनी अंतर्दशा में दोनों राशियों का फल दे, जिस राशि में बैठे हो वहां का प्रबल परिणाम और जो उस ग्रह की दूसरी राशि हो वहां का परिणाम भी वो देते। अगर वहां का वो भाव अच्छा है, भावेश अच्छा है, कारक अच्छा है, तो उसके फल अच्छे मिल जाएंगे दूसरी राशि के। अगर वहां का भाव भावेश कारक भाव में बल नहीं है तो वहां के परिणाम अच्छे नहीं मिलेंगे। राहु मान लिया शनि की राशि में दस नंबर में बैठा हुआ है, तो राहु उस राशि का फल तो देगा देगा, दस नंबर राशि में जिस भाव में बैठा है उसका फल देगा। सपोज चौथे भाव में बैठा है तो चौथे भाव का तो फल करेगा करेगा, साथ में अपनी दशा में पांचवें भाव का फल भी करेगा, क्योंकि शनि की दूसरी राशि पांचवें भाव। लेकिन पांचवें भाव का फल निर्भर करेगा इस बात पर कि पांचवें भाव में कितना बल है। भाव, भावेश, कारक तीनों चीज देखनी होंगी, जो मैंने आपको बल के लिए पीछे अपनी कई कुंडलियों में और या कई अपनी क्लासेस के अंदर भी आपको बताया है कि भाव बल हम लोग कैसे निकालते हैं। अगर आपको याद नहीं होगा तो नेक्स्ट क्लास के अंदर मैं आपको भाव बल निकालना भी बता। राहु अगर दूसरे भाव में बैठा हो तो हमने कहा कि वो मरण भी दे सकता है अपनी दशा में, लेकिन अगर किसी ग्रह के साथ बैठा है तो वो मरण नहीं। तो ये भी देख लेना चाहिए कि राहु किसी ग्रह के साथ बैठा है और राहु की दशा है और दूसरे भाव में राहु बैठा है, तो उस स्थिति को आप ना लगाएं। ऐसी स्थिति को जरूर आप थोड़ा देख लें जब राहु दूसरे भाव में बैठा हो और राहु की दशा आ जाए और आपके हिसाब से जो मैंने आपको पीछे फॉर्मूले बताए हैं, इंसान अल्प आयु हो, मध्यम आयु हो या दीर्घायु की श्रेणी में हो, तो हम कह सकते हैं कि मारक काल उसका चल सकता। तो इस वीडियो में मैं आपको यहाँ तक ही बताऊंगा। आगे मैं राहु केतु के कुछ और पॉइंट्स हैं वो भी बताऊंगा आपको। आशा करता हूँ आपको ये पॉइंट समझ में आए होंगे। समझ में आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, आपसे मोटिवेशन मिलता है। और इसके अलावा हम लोग नवंबर के महीने में एडवांस astrology क्लास चलाने जा रहे हैं। आप लोगों में से जो भी इंटरेस्टेड हैं, जो भी चाहते हैं, अपना नामांकन करा सकते हैं दिए गए नंबर पे संपर्क करके। धन्यवाद।